मित्रों जय माता दी, कैसे हैं आप सब? ये बताने के लिए कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें। माता रानी आप सभी का कल्याण करेंगे। मित्रों, वर्ष 2023 में chaurchan puja kab hai, जानिए सही दिन व तारीख क्या है और पूजा विधि क्या है और चतुर्थी तिथि कब शुरू होगी, कब समाप्त होगी, जानेंगे इस वीडियो में। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करेंगे और वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मित्रों, भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि को चौरचन का पर्व मनाया जाता है और इस पर्व को चौथ चंद्र के नाम से भी जाना जाता है। यह पर्व मुख्य रूप से बिहार मिथिला में मनाया जाता है। इस दिन भगवान गणेश और भगवान चंद्रदेव की पूजा अर्चना की जाती है। ऐसी मान्यता है कि भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि के दिन भगवान चंद्रमा को कलंक लगा था, इसलिए आज के दिन जो भी लोग भगवान गणेश के साथ-साथ भगवान इंद्रदेव की पूजा अर्चना करते हैं उन्हें चंद्र दोष से मुक्ति मिलती है। मित्रों, अब पूजा करने की विधि को भी जान लेते हैं जो इस प्रकार है। मित्रों, इस दिन सुबह उठकर स्नान आदि करके व्रत का संकल्प लें और सुबह से लेकर शाम तक व्रत रखें और शाम के समय घर के आंगन को गोबर से लीप कर साफ कर लें। इसके बाद कच्चे चावल को पीसकर घर के आंगन में रंगोली बनाकर आंगन को सजाया जाता है। इसके बाद केले के पत्ते की मदद से गोलाकार चांद बनाया जाता है। इसके बाद पूजा में तरह-तरह के मीठे पकवान जैसे खीर, मिठाई, गुजिया और फल आदि भोग के रूप में चढ़ाया जाता है और अंत में पश्चिम दिशा की ओर मुख करके रोहिणी नक्षत्र सहित चतुर्थी तिथि में चंद्रमा की पूजा की जाती है। इस पूजा में दही का काफी महत्व है, इसलिए इस दिन मिट्टी के बर्तन में दही जमाया जाता है। कहते हैं कि इस तरह करने से दही का स्वाद बहुत ही खास हो जाता है।
इसलिए दही को पूजा के दौरान इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा बांस के बर्तन में विशेष खीर तैयार की जाती है, जिसका भोग चंद्रदेव को लगाया जाता है। मित्रों, अब पूजा करने का शुभ मुहूर्त को भी जान लेते हैं, जो इस प्रकार है। मित्रों, अब आपको बता दें कि वर्ष 2023 में चौरचन पूजा 18 सितंबर दिन सोमवार को मनाया जाएगा। चतुर्थी तिथि प्रारंभ होगी 18 सितंबर 2023 को दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट पर। चतुर्थी तिथि समाप्त होगी 19 सितंबर 2023 को दोपहर एक बजकर तिरालीस मिनट पर।